नमस्कार, जी कैपिटल में आपका स्वागत है। आज है पाँच जून और आप लोगों के लिए एक नई वीडियो। आज बात करेंगे आज भी पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगाने वाले URJA GLOBAL के बारे में। तो फ्रेंड्स, URJA GLOBAL एक माइक्रो कैप कंपनी है जिसकी मार्केट कैप लगभग एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए के आसपास है, जिसका बिजनेस सोलर एनर्जी पर फोकस्ड है। URJA GLOBAL एक ट्रेडिंग सेक्टर की कंपनी है। तो फ्रेंड्स, ये तो रही इस कंपनी के बारे में संक्षिप्त परिचय। अब इसके रिटर्न की स्थिति को अगर देख लें तो आप यहाँ देखेंगे कि अभी समय हुआ है बारह बज के सत्रह मिनट दिन के, और यहाँ पे इसने अपने जो निवेशक हैं उनको पाँच परसेंट का रिटर्न दिया है और इसमें पाँच परसेंट की अपर सर्किट लगी हुई है। अगर एक वीक की बात कर लें तो एक वीक के अंदर इसने अपने निवेशकों को लगभग बीस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। और अगर एक महीने की बात करें तो एक महीने में अपने निवेशकों को सतासी पॉइंट फाइव जीरो लगभग अट्ठासी परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर एक साल की बात करें तो एक साल में इसने अपने निवेशकों का पैसा लगभग पच्चीस परसेंट ग्रोथ दिया है। अगर पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में इस कंपनी ने अपने निवेशकों को एक सौ चालीस परसेंट पॉजिटिव रिटर्न दिया है। लेकिन एक बात यहाँ गौर करने वाली बात है कि दो हज़ार अठारह में जनवरी महीने में इसकी हाई लगभग दस रुपये की पहले से ही बनी हुई है। तो दस रुपये से ये बिल्कुल निचली स्तरों तक आया हुआ था, अस्सी पैसे तक आया हुआ था और फिर अस्सी पैसे के बाद इसकी ऊपर की यात्रा शुरू हुई है। तो फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों को समझते हुए आपको आगे का कोई निर्णय लेना चाहिए। अब इसके बाद अगर इसके फाइनेंशियल को देख लें तो फाइनेंशियल में देखेंगे सबसे पहले इसके इनकम की स्थिति को, तो आप देखेंगे कि दो हज़ार पंद्रह से लेके और दो हज़ार उन्नीस तक तो लगातार इसके रेवेन्यू टोटल बढ़ते गए हैं। लेकिन इसके नेट इनकम की बात करें तो देखेंगे कि दो हज़ार पंद्रह में तो इसने लॉस किया था, लेकिन दो हज़ार सत्रह और अठारह में इसने मुनाफा अर्जित की थी, लेकिन दो हज़ार अठारह में फिर से इसे लॉस हुआ है और दो हज़ार उन्नीस में इसने लगभग जीरो जीरो अपनी इनकम दिखाई है। मतलब कंपनी का कहीं ना कहीं जो प्रॉफिट रेशियो है वो डिस्टर्ब कहीं ना कहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स, इन चीज़ों को भी हम लोगों को ध्यान में रखना है अपने निवेश से पहले। कैश फ्लो की बात करें तो कंपनी में आप यहाँ देखेंगे कि कंपनी में कैश निगेटिव में जा चुका है, इस कंपनी में कैश की कमी है। अब इसके कारोबार की स्थिति को अगर एनएसई की वेबसाइट पर देखें तो यहाँ आप देखेंगे चौंतीस लाख साठ हजार और छियालीस शेयर्स की ऑर्डर अभी तक पेंडिंग दिख रहे हैं और सेलिंग क्वांटिटी नील दिख रही है। वैसे सुबह से अभी तक इसमें जो व्यापार हुआ है, जो ट्रेडेड वॉल्यूम है उसको देख लें तो यहाँ देखेंगे कि छः लाख बासठ हज़ार आठ सौ उन्यासी शेयर्स की इसमें टोटल ट्रेडिंग हुई है, जिसमें six lakh sixty two thousand eight hundred seventy four shares की डिलीवरी हुई है। तो डिलीवरी परसेंट लगभग हंड्रेड परसेंट की है, जो एक सकारात्मक बात है, जो एक पॉजिटिव बात है। कहीं ना कहीं निवेशक इसको अपने डीमेट अकाउंट में लेके जा रहे हैं तो चाहते हैं कि इसको अपने यहाँ सुरक्षित रखा जाए और इसके भाव के बढ़ने का वेट किया जाए। तो कहीं ना कहीं निवेशकों का नजरिया बुलिश लगता है। फ्रेंड्स, अब इसकी जो आज के लो की बात करें तो तीन रुपये पंद्रह पैसे है और हाई भी तीन रुपये पंद्रह पैसे है और ओपन भी तीन रुपये पंद्रह पैसे है और कल जो क्लोजिंग हुआ था वो तीन रुपये था। तो तीन रुपये से जो पाँच परसेंट की अपर सर्किट लगी है तो उसमें दिन में कोई अपर सर्किट खुला नहीं है और अपर सर्किट टूटा नहीं है। तो फ्रेंड्स, ये रहे इसके कारोबार की स्थिति। अब इसके प्राइस मूवमेंट को अगर चार्ट पे देखें तो चार्ट पर देख करके आपको लगेगा कि पिछले 18 में, जैसा कि मैंने पहले बताया था कि इसने हाई बनाया था दस रुपये चालीस पैसे के आसपास और वहां से इसमें लगातार गिरावट रही। एक बार इसे हम वनडे की चार्ट पे ले लें तो पिछले महीने की बात करेंगे तो इसने जो पिछले महीने में एक लो बनाया था 27 मार्च के आसपास, वो लो था नब्बे पैसे का। तो फ्रेंड्स, दस रुपये से आते आते इस कंपनी के शेयर लगभग नब्बे पैसे तक आ गए थे। अब नब्बे पैसे से जब मार्च में फिर शुरू हुआ है ऊपर की ओर बढ़ना, तो एक बार ये बढ़ते हुए तेईस अप्रैल को एक रुपये सत्तर पैसे की हाई बनाया था, वहां से फिर से इसमें एक बार लोअर सर्किट लगनी शुरू हो गई थी और उनतीस अप्रैल को फिर से ये अपने एक रुपये चालीस पैसे लोअर के रेट पे पहुंच गया था। फ्रेंड्स, उसके बाद इसमें लगातार अपर सर्किट रही है। इसमें चार जून को अवश्य अपर सर्किट इसमें खुली थी। जिन भी नए निवेशक को इसमें पैसे लगाने थे उन्होंने अवश्य लगाए होंगे, कुछ लोगों ने मुनाफा बुकिंग की होगी। तो फ्रेंड्स, ये रही इसके टोटल कारोबार की स्थिति, ये रही इसके प्राइस मूवमेंट की स्थिति। तो फ्रेंड्स, ये रही कंपनी के बारे में विस्तार से वर्णन कि कंपनी कितने की टर्नओवर रखती है, इसका कारोबार क्या है, इसके पास कैश है कि नहीं है, इसका व्यापार कैसा है। तो फ्रेंड्स, ओवरऑल ये लग रहा है कि कंपनी जिस सेक्टर में काम कर रही है उस सेक्टर की जो अन्य कंपनियां हैं वो भी लगभग नुकसान में चल रही हैं। वो चीज़ आपको मैं दिखाना चाहूँ तो आप उसको देखेंगे तो खुद समझ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, जो इस क्षेत्र की कंपनियां हैं, जैसे सुजलन एनर्जी की बात करें तो लगभग इसने चालीस परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया हुआ है। वेबसोल एनर्जी सिस्टम की बात करें तो ये लगभग minus fifty four point two seven percent का निगेटिव रिटर्न दिया है। और इंडो सोलर लिमिटेड की बात करें तो ये भी अपने निवेशकों को लगभग उनचास परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है। अगर सुराना सोलर लिमिटेड की बात करें तो इसने भी अपने निवेशकों को पंद्रह परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है। तो फ्रेंड्स, इसमें मेरे कहने का ये मतलब है, इस क्षेत्र की लगभग सभी कंपनियों ने अपने निवेशकों का लॉस किया है, लेकिन एक सिंगल URJA GLOBAL ऐसी कंपनी है जिसने अपने वे निवेशक जिन्होंने मार्च के बाद इसमें निवेशित हुए हैं उनका मुनाफा कराया है। जिन्होंने भी इसमें देर से निवेश किया है, जिन्होंने इसके निचले स्तर पर निवेश किया है नब्बे पैसे के स्तर पर, वो बहुत स्मार्ट इन्वेस्टर हैं, क्योंकि इस कंपनी के लिए वो प्राइस लगभग एक किस्म से साइकोलॉजिकल बॉटम का काम किया और वहां से नीचे नहीं गया, वहां से अच्छी रिवर्सल हुई है, तो कहीं ना कहीं आपके लिए मल्टी बैगर सिद्ध होने वाला है। तो फ्रेंड्स, ये तो रही मेरे तरफ से दी गई एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन। इसमें निवेश संबंधी कोई निर्णय करने से पहले एक बार इस पर एक बार रिसर्च कर लें और रिसर्च करके ही आप इसमें निवेश संबंधी कोई निर्णय लें। और वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।